Hello my dear students, welcome to the IMB education. आज की इस वीडियो में हम कर रहे हैं class 12th में Electrochemistry के NEET previous years question last 35 years के 1988 से लेकर NEET 2022 तक के जो क्वेश्चन है वो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर के अंदर टोटल जो है वो 66 क्वेश्चन आने वाले हैं और ये जो वीडियो है वो काफ़ी लॉन्ग हो सकती है क्योंकि यहाँ पे एक्सप्लेनेशन जो है वो काफ़ी लॉन्ग हो सकती है कुछ एक क्वेश्चन की। इसके साथ के साथ मैं आपको ये भी बताता रहूँगा कि जो क्वेश्चन है उसका टॉपिक जो है वो ncert में कहाँ से पूछा गया, अगर वो ncert में रिसेंट ncert जो है उसके किस पेज नंबर से वो टॉपिक जो है वो पूछा गया है। क्लियर है? अगर वही टॉपिक बार बार रिपीट हो रहा है तो वहाँ पर पेज नंबर बताने की जरूरत नहीं होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले हम class 11th जो वो कंप्लीट करवा चुके हैं। class 12th के अंदर भी हमारे बहुत सारे चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने इससे पहले वाले चैप्टर्स नहीं देखे तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट का link मिल जाएगा। आप चैनल पर प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर सकते हो या फिर आप वीडियो सेक्शन भी चेक कर सकते हो जहाँ पर आपको अदर चैप्टर मिल जाएंगे सेम फॉर्मेट के अंदर। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक वाइज है हमारा टॉपिक है गैल्वेनिक सेल्स। यहाँ से हमारा क्वेश्चन पूछा गया है उड़ीसा के अंदर NEET 2019 में। क्वेश्चन क्या बोला गया, द स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल यानी ई नोट दिया गया हमें, स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दिया गया वैल्यू अलग अलग के लिए, जैसे एल्यूमिनियम के लिए, एजी के लिए, के के लिए और क्रोमियम के लिए। तो यहाँ पर क्या वैल्यू दी गई है, minus one point six six volt, zero point eight volt, minus two point nine three volt and minus zero point seven four volt respectively. अब हमसे पूछा क्या गया, ये इंपॉर्टेंट है, the correct decreasing order of reducing power of the metal, यानी हमें करेक्ट ऑर्डर बताना है कि इसका डिक्रीजिंग ऑर्डर यानी किसके अंदर सबसे ज़्यादा रिड्यूसिंग पावर है और फिर किसमें रिड्यूसिंग पावर जो है वो कम हो रही है। तो देखिए जो ncert के अंदर जो है वो ये टॉपिक मिलेगा हमें पेज नंबर 71 पे। ncert का पेज नंबर 71 जब हम खोलेंगे तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें मिल जाएगी और ये जो लिखा हुआ चीज़ें हैं वो मिलेगी हमें टेबल 3.1 में। टेबल 3.1 के अंदर ncert पेज नंबर 71, उसके नीचे क्या लिखा हुआ मिल जाएगा कि जितनी ज़्यादा नेगेटिव वैल्यू होगी, ये जो नेगेटिव वैल्यू है ये जितनी ज़्यादा होगी उसके अंदर रिड्यूसिंग पावर उतनी ज़्यादा होगी, मतलब more negative value, okay, greater is the negative value more is the reducing power. और अगर हम इसको ऑपोजिट करेंगे तो क्या हो जाएगा, जितनी ज़्यादा नेगेटिव वैल्यू है उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर क्या हो जाएगी, उतनी ही कम हो जाएगी। ये चीज़ आपको याद रखनी है। और अगर जितनी ज़्यादा पॉजिटिव वैल्यू है तो उसमें रिड्यूसिंग पावर क्या हो जाएगी, उतनी ही कम हो जाएगी। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर देखिए जितनी ज़्यादा नेगेटिव वैल्यू उसकी रिड्यूसिंग पावर उतनी ही ज़्यादा। सबसे हाईएस्ट किसकी है, यहाँ पर सबसे हाईएस्ट हमें है इसकी के की, के पॉजिटिव की जो है वो सबसे हाईएस्ट है माइनस के अंदर, तो इसका मतलब इसकी रिड्यूसिंग पावर भी क्या हो जाएगी, सबसे हाईएस्ट हो जाएगी। तो ये के की यहाँ पर सबसे हाईएस्ट है। उसके बाद में किसकी वैल्यू हमारे पास में एल्यूमिनियम की माइनस वन पॉइंट सिक्स, तो उसके बाद में एल्यूमिनियम की यहाँ पर भी बिल्कुल सही है। उसके बाद में किसकी आएगी हमारे पास में क्रोमियम की आएगी, क्योंकि यहाँ पे किसमें है माइनस में है, बट ये हमारे पास में पॉजिटिव है, तो क्रोमियम सबसे आगे आएगा और एजी सबसे लास्ट में आएगा। तो ये जो हमारा आंसर आएगा वो बिल्कुल करेक्ट आएगा। क्लियर हो गया? ओके, तो यहाँ से हमें ये याद रखना है, इसके इस टाइप के क्वेश्चन आगे भी आ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया a button cell used in watches function as follow. जो बटन सेल होता है जिसको हम वॉच के अंदर यूज करते हैं उसका किस टाइप से, इस टाइप से रिएक्शन होती है, जिंक और एजी टू और एच टू ओ के साथ में मिला के एजी जेड एन और two H. If half cell potential are, इनका हाफ सेल पोटेंशियल दिया गया है, Z N plus two electron जब ऐड होते हैं तो ई नोट दिया गया है minus zero point seven six, clear है। और यहाँ पर दिया गया A G two O H two O के साथ में जब इलेक्ट्रॉन मिलता है तो यहाँ पर ये ई नोट जो निकल कर आता है वो आता है zero point three four one. The cell potential will be, इसका सेल पोटेंशियल पूछा गया। वैसे तो आपको बता दूं जो ncert का पेज नंबर 68 है, ncert page number 68 and 69 पर अब आप देखोगे तो ये सेम रिएक्शन ncert के अंदर दी हुई है और ये ही सेम जो है वो ई नोट दिए हुए हैं। हमसे पूछा क्या गया है यहाँ पर, हमसे पूछा गया सेल पोटेंशियल पूछा गया है। अब सेल पोटेंशियल पूछा गया, आपको यहाँ पर एक चैप्टर में याद रखना पड़ता है लोन से, अगर एक शॉर्ट फॉर्म आप याद रख सकते हो, लोन क्या होता है, left hand side oxidation anode और क्या होता है आपका नेगेटिव चार्ज। ये चीज़ आप याद रखते हो इस चैप्टर के अंदर, अगर आपको अच्छे से ये चैप्टर कर रखा है तो। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या निकालना है, ई नोट निकालना है। किसका निकालना है, पूरे सेल का निकालना है। तो हम क्या करते हैं, ई नोट सेल को क्या करते हैं, E right minus E left. ये हमारे ncert में पेज नंबर 68 एंड 69 पर लिखा हुआ है। अब राइट के अंदर क्या आएगा, देखो लेफ्ट के अंदर तो हमने अभी बात की थी एनोड आएगा, ऑक्सीडेशन आएगा, और राइट के अंदर क्या आएगा, कैथोड आएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, E cathode minus E anode. अब देखिए इनमें से कौन सा कैथोड है और कौन सा एनोड है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है तो वो क्या होगा, हमारा कैथोड होगा। तो ये हो गया हमारा पास में 0.34, माइनस क्या करना है, हमें एनोड करना है। अब माइनस में ये माइनस है, माइनस जीरो पॉइंट सेवन सिक्स। अब माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो zero point three four plus zero point seven six इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास में वैल्यू क्या निकल कर आएगी, 1.10 वैल्यू निकल कर आएगी। तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड हमसे बोला गया क्या, the standard reduction potential of the half cell reaction is given below. यहाँ पर स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल हमें दिए ई नोट प्लस में 2.85, 1.36, 1.0 और यहाँ पर कितना दिया गया है 0.53। The strongest oxidising and reducing agent respectively, highest oxidising power वाला। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर अगर हमें उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर सबसे ज़्यादा निकालनी है तो वो उसके पॉजिटिव वैल्यू की होगी। मतलब यहाँ पे ऐसे याद रख सकते हो, higher the positive value greater is the oxidising power, directly proportional होगा। मतलब जितनी ज़्यादा हाईएस्ट पॉजिटिव वैल्यू होगी ई नोट की, उसकी जो ऑक्सीडाइजिंग पावर है वो उतनी ही ज़्यादा होगी। तो हमसे ऑक्सीडाइजिंग पावर पूछा है तो सबसे हाईएस्ट वैल्यू किसकी है, यहाँ पर एफ टू की है। तो एफ टू जो है वो क्या हो जाएगा, सबसे हाईएस्ट पावर वाला हो जाएगा। और सबसे कम जो होगी रिड्यूसिंग पावर, सबसे कम किस में है, 0.53 आई वाले में है, तो ये क्या हो जाएगा, सबसे कम हो जाएगा। तो F two and I two, तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या निकल कर आ जाएगा, ऑप्शन ए। कहाँ पर दिया हुआ है, ncert के पेज नंबर 71 पर दिया हुआ है। क्लियर है ये सब कुछ। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो फोर्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या बोला गया, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में बोला गया the standard electron potential of three metal X and Y and Z वापस दिया है minus one point two plus zero point five and minus three respectively the reducing power of these metal. वापस से वही सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, पेज नंबर ncert 70 सेम उसी टाइप से है। अब यहाँ पर क्या पूछा गया, रिड्यूसिंग पावर सबसे हाईएस्ट बोला गया है, तो highest the negative value greater is the reducing power, मतलब जितनी ज़्यादा हाई नेगेटिव वैल्यू होगी उसकी उतनी ही हाईएस्ट जो होगी वो रिड्यूसिंग पावर होगी। तो Z की जो है वो सबसे ज़्यादा है, तो Z सबसे ज़्यादा होगा। देन उसके बाद में जो है वो किसकी है, X एंड सबसे लास्ट में किसकी है, Y है, तो हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या बोला गया, देखिए the standard electron potential for S N plus four and S N plus two couple is plus point one five volt and that for the chromium plus three and chromium couple is minus zero point seven four. These two couples in their, आगे क्या पूछा गया है, in their standard state are connected to make a cell, the cell potential will be, यहाँ पर हमसे वापस सेल पोटेंशियल पूछा गया है। तो जैसा क्वेश्चन नंबर टू था उसी टाइप से करेंगे, क्या होगा, सेल पोटेंशियल पूछा गया तो ई क्या था हमारा, right minus left, E left. Okay, और ये क्या होता है, कैथोड याद रख सकते हो, तो E cathode minus E anode. अब एनोड क्या होता है, एल ओ ए एन, तो यहाँ पर एनोड जो होगा वो नेगेटिव चार्ज वाला होगा और कैथोड जो होगा वो पॉजिटिव चार्ज वाला होगा। इनकी वैल्यूज देख लेते हैं। ओके, एक हमारे सामने वैल्यू है ये वाला, ये कैथोड होगा तो 0.15 माइनस में माइनस जीरो पॉइंट सेवन फोर कर देंगे तो ये कितना आएगा 9 और ये कितना हो गया 8, तो 0.89 हमारा जो है वो आंसर निकल के आना चाहिए। अब ऑप्शन देख लेते हैं, तो यहाँ हमारे सामने है 1.19, 0.89, 0.18 या फिर 1.83। तो हमारा आंसर क्या निकल कर आ रहा है, हमारा निकल कर आ रहा है 0.89 वोल्ट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो सिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमसे बोला गया a solution contain Fe plus two, Fe plus three and I minus ion. This solution was treated with iodine at 35 degree Celsius. E naught for Fe three plus Fe two इसका इतना दिया गया है, E naught for I two का इतना दिया गया था। फेवरेबल रिडॉक्स रिएक्शन क्या होगी हमसे ये पूछा गया है।
तो यहाँ पर देखिए जो ई वैल्यू है, ई वैल्यू जो है हमारे सामने वो एफ ई प्लस थ्री वाले की जो है ज़्यादा है। यहाँ पर देखिए ध्यान से देखिए, एफ ई प्लस थ्री की कितनी दी हुई है जीरो पॉइंट सेवन और इसकी कितनी दी हुई है पॉइंट फाइव थ्री दी हुई है। तो इसका मतलब यहाँ पर इसकी जो है वो वैल्यू ज़्यादा हो गई। अब देखिए जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी उसका मतलब वो उतना ही ज़्यादा रिड्यूस कर पाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पर होगा क्या, देखिए जो एफ ई प्लस थ्री है उसकी पॉजिटिव वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे रिड्यूसिंग पावर उसकी कम है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो एफ ई प्लस थ्री है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, और आई माइनस जो होगा वो क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या लिखा देखिए, I two will be reduce to I two. जी नहीं, यहाँ पर क्या होना चाहिए, आई टू जो होगा वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा आई माइनस में, ये गलत लिखा है। There will be no redox reaction, नहीं रिडॉक्स रिएक्शन तो यहाँ पर होगी। I minus will be oxidise to I two, ये बिल्कुल सही है कि आई माइनस जो होगा वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा आई टू में, बट यहाँ पे लास्ट में बोला गया F E plus two will be oxidise, ये नहीं, एफ ई टू प्लस क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, ये नहीं होगा। यहाँ पर ये जो लिखा हुआ वो बिल्कुल सही लिखा है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो सेवन्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ हमारे सामने है। Okay, consider the following relation for EMF of an electrochemical cell. तो यहाँ पर हमें बताना है which of the above is the relation is the correct. हमें बताना है कि इसका रिलेशन बिल्कुल करेक्ट कौन सा है। ncert पेज नंबर 68 पे पूरा ईएमएफ दिया हुआ है। What is EMF? Electromotive force होता है। क्या होता है? इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है। अब electromotive force of the cell क्या होता है? Oxidation potential of anode minus reduction potential of cathode, क्या ये होता है? जी नहीं, oxidation potential of anode minus reduction potential of cathode जो है वो नहीं होता है। हम कैथोड माइनस एनोड करते हैं। EM of the cell, oxidation potential of anode plus reduction potential of cathode, ये बिल्कुल सही होता है। हम दोनों को क्या करते हैं, पॉजिटिव करते हैं, तो हमें इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स मिल जाती है। किसका? एनोड का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ कैथोड, अगर इन दोनों को ऐड कर दें तो हमें ईएमएफ मिल जाता है, माइनस करने पे नहीं मिलता है। तो ये हमारा सही हो सकता है। आगे देखते हैं थर्ड वाला, रिडक्शन पोटेंशियल। इन्होंने बोला reduction potential of anode plus reduction potential of cathode. जी नहीं, यहाँ पर देखिए oxidation potential of anode plus reduction potential of cathode होना चाहिए, reduction potential of anode plus ये नहीं होता है। नेक्स्ट देखते हैं, ये हमारा नहीं होगा। Oxidation potential of anode minus oxidation potential of cathode, ये बिल्कुल सही है कि अगर दोनों का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है तो हम एनोड माइनस कैथोड कर देंगे, ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सेकंड और जो फोर्थ वाला है वो बिल्कुल सही है, और जो हमारा फर्स्ट एंड थर्ड वाला है वो गलत है। तो फर्स्ट एंड थर्ड वाला तो यहाँ पे ये दोनों तो गलत हो गए, फर्स्ट यहाँ पे आ गया ये गलत हो गया, थर्ड यहाँ पे आ गया ये गलत हो गया, तो सेकंड एंड फोर्थ हमारा सही, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो एट देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट्थ में क्या दिया गया है, on the basis of the following E naught value the strongest oxidising agent हमसे पूछा गया है। क्लियर है? ओके, तो यहाँ पर देखिए ये पूरी रिएक्शन दी गई है, ई नोट दिया गया है माइनस जीरो पॉइंट थ्री फाइव और ये दिए रिएक्शन हमारे सामने माइनस जीरो पॉइंट सेवन सेवन। तो हमसे पूछा गया कि स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग पावर बताना है, हमें स्ट्रॉन्गेस्ट क्या बताना है, ऑक्सीडाइजिंग पावर। देखिए एफ ई प्लस थ्री होगा या F E C N six minus three होगा, F E C N six minus four होगा या फिर एफ ई प्लस टू होगा। तो देखिए हमें स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइ-, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बताना है, तो इसका मतलब क्या हो गया, जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव वैल्यू होगी। अब यहाँ पर तो देखिए दोनों की नेगेटिव वैल्यू है, बट अगर हम इसको रिए-, रिवर्स कर दें, मतलब ये जो रिएक्शन है इसको इधर रिवर्स कर दें तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी, इसको भी रिवर्स कर दें तो इसकी वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी, बट इनमें सबसे ज़्यादा किसकी होगी, इसकी होगी। तो एफ ई प्लस थ्री जो है वहाँ पर उसकी जो है वो रिड्यूसिंग पावर क्या हो सकती है, सबसे हाई हो सकती है। क्लियर है। अगर हम इसको रिवर्स करके वैल्यू निकालते हैं तो, तो यहाँ पे एफ ई प्लस थ्री जो है वो आंसर आ जाएगा। क्लियर है। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो नाइन्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में क्या बोला गया, देखिए a hypothetical electrochemical cell is shown below. ये हाइपोथेटिकल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल दिया गया। The E M F measure is twenty, the cell reaction is. तो यहाँ पे बोला गया कि इसका जो ई एम एफ आ रहा है वो प्लस में ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो वोल्ट आ रहा है। तो हमें ये बताना है कि यहाँ पर ये हमारे सामने इसकी रिएक्शन कैसी होगी। तो देखिए एक तो बोला है ए से ए प्लस जा रहा है, एक बोला है क्या यहाँ पर बी प्लस से बी जा रहा है। अब देखिए ए और यहाँ पर बी प्लस है और यहाँ पर ए प्लस और बी है। इसमें देखते हैं ए प्लस ए और यहाँ पे बी और बी प्लस। एक्चुअल में बी प्लस इधर आना चाहिए, तो ए से ए प्लस जा रहा है और बी प्लस से क्या जा रहा है, बी जा रहा है। ओके, और यहाँ पर क्या हो रहा है, ए अगर इन दोनों को ऐड करते हैं तो ए प्लस से ए जा रहा है, जी नहीं हमें ए से ए प्लस बनाना है, तो ये गलत हो गया। ये हो सकता है, हम आगे देखते हैं और ऑप्शन फिर भी देख लेते हैं, सी एंड डी भी देख लेते हैं। यहाँ पर क्या बोला इन्होंने कि ए प्लस में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करके ए बनाए और बी प्लस में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करके बी बनाए, ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें बी प्लस से जो है वो बी बनाना है और ए से ए प्लस बनाना है। The cell reaction can not be predict, ये तो नहीं है हो सकता। तो हमारा आंसर जो आ रहा है वो क्या आ रहा है, ऑप्शन ए आ रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए ए से हम ए प्लस जा रहे हैं और बी प्लस से हम बी जा रहे हैं, तो हमारा आंसर जो निकल कर आएगा वो आएगा ऑप्शन ए। क्लियर हो गया। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो टेंथ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ हमारे सामने है। हमारे सामने दिया गया है E naught F E two plus और एफ ई का दिया गया ई नोट हमारे पास ना minus zero point four four one volt और E naught F E plus three F E plus two का कितना दिया गया zero point seven seven one volt. The standard E M of the cell reaction F E plus two F E plus three and three F E plus two will be. ये काफ़ी जो है वो लॉन्ग हमसे क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए क्या बोला गया कि यहाँ पर दो रिएक्शन हमें दे दी गई, स्टैंडर्ड ईएमएफ पूछा गया, the standard EM of the cell reaction हमसे पूछा गया। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पर हमें एफ ई चाहिए, तो इसको रिवर्स करेंगे तभी तो हमें एफ ई मिलेगा। यानी जब हमें एफ ई इधर चाहिए, इधर तो एफ ई है ही नहीं, देखिए इधर से इधर जब हमें चाहिए तो इसको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स करना पड़ेगा, हाँ या ना। क्यों? क्योंकि हमसे यहाँ पर ये जो दिया हुआ है वो एफ ई प्लस टू से एफ ई बनाना दिया हुआ है, बट जो रिएक्शन हमसे पूछी है वो एफ ई से क्या बन रहा है, एफ ई प्लस टू। तो एक तो इसको रिवर्स कर देंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, इसको जो है वो भी एज इट इज़ रहने देंगे क्योंकि यहाँ पे एफ ई प्लस थ्री आ रहा है, तो ये तो एफ ई प्लस थ्री से क्या जा रहा है, एफ ई टू जा रहा है, बिल्कुल सही है।
तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा, तभी हमें यहाँ पे ये चीज़ मिलेगी। तो यहाँ पर देखिए ये जो माइनस पॉइंट फोर फोर वन है ये भी क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, और ये तो हमारा एज इट इज़ है ही, तो हम दोनों को ऐड कर लेंगे। तो ऐड कर लेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास में zero point seven seven one plus zero point four four one, तो ये हमारा बन रहा है टू, सेवन और फोर कितना हो गया हमारे पास में eleven, one plus two seven four eleven और कितना हो गया ट्वेल्व, तो ये होगा one point two point one two. तो हमारा आंसर जो आएगा वो आएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो बन रहा है वो कौन सा बन रहा है, ऑप्शन डी बन रहा है। ओके, देखिए इसमें सिंपल है, अगर आपको फिर कंफ्यूजन हो रही है तो इसमें कुछ नहीं करना है। हमारे सामने ये रिएक्शन है, ये दो अलग अलग रिएक्शन दी हुई है, ठीक है। एक क्या बोल रहा है कि एफ ई प्लस टू है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो हमारे पास में एफ ई बनता है, बट मेन रिएक्शन जो है इसको किधर करना है, हमें इधर करना है। तो इसको क्या करना पड़ेगा, माइनस से plus zero point four four one करना पड़ेगा। दूसरी रिएक्शन हमारी बिल्कुल सही है, वो क्या बोल रहे हैं कि यहाँ पर जो एफ ई प्लस थ्री है, क्या है एफ ई प्लस थ्री जो है उससे हम क्या बना रहे हैं, एफ ई प्लस टू बना रहे हैं। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर देखिए F E plus two F E two, तो ये रिएक्शन लिख के जब हम करेंगे ऐड तो यहाँ पर सिंपल सिंपल हमारे सामने क्या आ जाएगा zero point seven seven one, और ये जो है वो रिवर्स हो जाएगा, और इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो हमारे सामने रिएक्शन आ जाएगी ये वाली। बस यही है, ज़्यादा कुछ है नहीं, कंफ्यूज होने वाली बात इसमें है नहीं। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं। स्टैंडर्ड इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल हमारे दिया हुआ है, एफ ई प्लस टू का इतना दिया हुआ है, एफ ई प्लस थ्री का इतना दिया हुआ है, और F E two, F E three, F E two are blocks are kept together then. तो यहाँ पर क्या होगा, अगर दोनों को एक पास में रखेंगे तो क्या होगा, ये हमसे पूछा गया है। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए जो नेगेटिव चार्ज वाला है वो क्या होता है हमारे पास में, एनोड होता है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ध्यान से देखिए, एफ ई प्लस टू जो है वो क्या किस में कन्वर्ट हो रहा है, एफ ई में कन्वर्ट हो रहा है। क्लियर हो गया, ओके। और कैथोड पे क्या हो रहा है, जो एफ ई प्लस थ्री वाला है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, एफ ई प्लस थ्री वाला जो है वो कन्वर्ट हो रहा है किसमें, एफ ई प्लस टू में। अब देखिए एफ ई थ्री जो होगी वो रिएक्ट करेगी एफ ई के साथ में और क्या बनाएगी, एफ ई प्लस टू बनाएगी। क्यों? क्योंकि देखिए एफ ई थ्री जो होगा वो क्या होता जाएगा, धीरे धीरे डिक्रीज होता जाएगा, और एफ ई टू प्लस क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। क्यों ऐसा क्यों होता जाएगा, ध्यान से समझिए। तो यहाँ पर हमारे सामने जो एफ ई थी वो क्या बना रहा है, एफ ई प्लस टू बना रहा है। तो इससे भी क्या बन रहा है हमारा, एफ ई प्लस टू ही बन रहा है। अब एफ ई प्लस थ्री जो है वो क्या बना रहा है हमारा, वो भी एफ ई प्लस टू बना रहा है। तो इधर भी एफ ई प्लस टू बन रहा है, इधर भी एफ ई प्लस टू बन रहा है, तो एफ ई प्लस टू जो बन रहेगा तो वो क्या होगा, इंक्रीज होगा। और इससे अगर ये बन रहा है तो एफ ई प्लस थ्री क्या होगा हमारे पास में, डिक्रीज होगा। तो एफ ई प्लस थ्री क्या होगा, इंक्रीज होगा, नहीं वो तो डिक्रीज होगा। एफ ई थ्री प्लस क्या होगा, डिक्रीज होगा, ये बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं, F E plus two and F E two remain and change, ऐसा तो नहीं होगा। एफ ई टू डिक्रीज होगा, नहीं ये इंक्रीज होगा, ये गलत लिखा है। तो हमारे एक ही चीज़ सही लिखा है, वो लिखा है ऑप्शन बी। तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ओके, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो है वो है ट्वेल्व है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं।
Electrode potential for the following half cell reaction are, तो हमें इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे दिया गया हाफ सेल रिएक्शन के लिए, जिंक के लिए ये दिया गया। ईएमएफ ऑफ दिस, अब ध्यान से देखना, अब ये हमारे सामने इधर जो है वो प्रोडक्ट की साइड है बट ये रिएक्टेंट की साइड है, इसका मतलब इसको क्या करना पड़ेगा, रिवर रिवर्स करना पड़ेगा। तो minus zero point four four आएगा या नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि इसको इधर करना पड़ेगा एफ ई प्लस टू को लाने के लिए। जिंक हमारा इधर ही है, प्रोडक्ट की रिएक्टेंट की साइड, तो ये बिल्कुल सही है, और जिंक और जिंक, तो एक को रिवर्स कर दिया, एक को एज इट इज़ रहेंगे। अब हम इनको कर लेते हैं भैया, तो ये हमारा पास में हो गया जीरो पॉइंट सेवन सिक्स, तो प्लस का प्लस में रहेगा, ये माइनस में रह गया। तो अब इसमें प्लस और ये माइनस, तो इसको सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, तो यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे थ्री आएगा, तो पॉइंट थ्री टू प्लस का जीरो पॉइंट थ्री टू आ रहा है हमारे सामने। तो, तो ये अगर ये प्लस का जीरो पॉइंट थ्री टू आ रहा है तो वो हमारे सामने ये है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो थर्टीन देख लेते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारे सामने है, an electrochemical cell is set up as, ये हमारे सामने सेटअप किया गया है। यहाँ पे platinum H two one atmosphere, H C L zero point one molarity पे है, C H three C O H जो वो जीरो पॉइंट वन मोलरिटी पे है, एच टू वन एटमॉस्फेयर है। The E M of the cell will not be zero because, अब ध्यान से देखिए एटमॉस्फेयर सेम है, मोलरिटी सेम है, बट यहाँ पे बोला गया कि तो E M of the cell है वो जीरो नहीं है, ऐसा क्या रीज़न है, ये हमसे पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए acid use in two compartment are different, EMF depend on molarity of acid use, the temperature is constant, pH of 0.1 MHCl and 0.1 CH3 is not same. तो यहाँ पर एक्चुअल हो क्या रहा है, जो HCl है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है और CH3COH जो इतने नहीं, तो यहाँ पर इनकी मोलरिटी सेम है, बट यहाँ पर क्या है H प्लस आयन जो है उनका कंसेप्ट क्या हो रहा है यहाँ पे डिफरेंट हो रहा है, उनकी जो कंसंट्रेशन है H प्लस की वो क्या हो जाएगी यहाँ पे अलग अलग हो जाएगी, और उस वजह से क्या होगा यहाँ पर जो पीएच है वो इन दोनों का अलग अलग आएगा, और अगर इनका जी पीएच अलग अलग आएगा तो यहाँ पर क्या होगा ईएमएफ जो ऑफ द सेल जो है वो ज़ीरो नहीं रहेगा। तो pH of 0.1 molarity of HCl and 0. HCl is not same, क्यों, क्योंकि यहाँ पे H प्लस जो है वो अलग अलग है इसीलिए, और इसीलिए इनका जो ईएमएफ है वो जीरो नहीं आएगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो फोर्थ देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में वापस देखिए यही बोला गया स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल 25 डिग्री पे दे दिया गया, लिथियम का दे दिया गया है, बेरियम जो हमारे सामने सोडियम का दे दिया गया, मैग्नीशियम का दे दिया है, minus three point five, minus nine, minus two point seven, minus three point seven volt. Which of the following is the strongest oxidising agent. अब जितनी ऑक्सीडाइजिंग के लिए हमें जितनी ज़्यादा पॉजिटिव वैल्यू होगी, या फिर ये बोल सकते हो जितनी ज़्यादा कम नेगेटिव वैल्यू होगी, उसका उतना ही ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग, स्ट्रॉन्गेस्ट ऑक्सीडाइजिंग जो होगा वो एजेंट होगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे कम किसकी हो सकती है, तो सबसे कम जो है वो यहाँ पे माइनस थ्री पॉइंट सेवन है, यानी एम जी प्लस टू की। तो यहाँ पर यही सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट निकल कर आएगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ncert का पेज नंबर सेवेंटी वन, वही क्वेश्चन चल रहे हैं बार बार। ओके, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो वो फिफ्टीन है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देख लेते हैं भाई।
A solution of potassium bromide is treated with the each of the following, which one will liberate bromine? हमारे सामने पोटेशियम ब्रोमाइड है, क्या है? पोटेशियम ब्रोमाइड है हमारे सामने। तो यहाँ पर ब्रोमीन किसके साथ में जो है वो अगर हम करेंगे तो यहाँ पे हमें ब्रोमीन देखने को मिलेगी। तो देखिए सिंपल सा है, अगर हमें यहाँ पर जो है वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं तो वो क्या करेगा, जो वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा उसको रिप्लेस कर देगा और फिर क्या होगा, यहाँ पे ब्रोमीन हमें देखने को मिल जाएगी। तो ये ncert के पेज नंबर 71 पे जो टेबल 3.1 है वहाँ पर उसके अकॉर्डिंग हमें निकालना है। देखो हाइड्रोजन आयोडाइड निकालेंगे या फिर सल्फर आयोडाइड निकालेंगे या क्लोरीन निकालेंगे या फिर आयोडाइड निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास में स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग जो होगा वो वीकर को रिप्लेस कर देगा। तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग कौन सा होता है? क्लोरीन। क्लोरीन जो होगा वो किसको रिप्लेस कर देगा, यहाँ पर पोटेशियम को रिप्लेस कर देगा और यहाँ पे ब्रोमीन जो है वो रिलीज हो जाएगी। तो यहाँ पे आंसर जो बनेगा वो बनेगा ऑप्शन सी बनेगा। क्लियर हो गया? ओके। अब हमारे पास में क्या आएंगे, अब हमारे पास में भर भर के न्यूमेरिकल्स आएंगे। क्लियर है? और यहाँ पर हमारे सामने जो है वो आएगी नर्स्ट इक्वेशन। अब देखो आपको बता देता हूँ पहले, नर्स्ट इक्वेशन के जितने भी कंसेप्ट है वो ncert के पेज नंबर 73 एंड 74 पे है। तो अब आपको बता रहा हूँ, पहले से ही बता रहा हूँ, ncert के पेज नंबर 73 74 पे नर्स्ट इक्वेशन पूरी दी हुई है और इसमें जितने अलग अलग टाइप की जो रिएक्शंस वगैरह हो सकती है वो दी हुई है। एग्जाम्पल आप 3.2 एंड 3.3 देख सकते हो कि किस टाइप से जो होते हैं वो ncert के अंदर होते हैं। एग्जाम्पल कौन कौन से, 3.2 एंड 3.3 जो है वो भी नर्स्ट इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है, तो वहाँ से आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा नर्स्ट इक्वेशन का, वो ncert में। और उसी को थोड़ी सी वैल्यू चेंज कर करके या कुछ अलग चीज़ें देकर फिर वो अलग पूछे जाने वाली न्यूमेरिकल में वही चलती है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है फॉर द सेल रिएक्शन। ये हमारे सामने सेल रिएक्शन दी हुई है। ई नोट यहाँ पर दे दिया 0.24, टेम्परेचर हमें दे दिया 298 kelvin. The standard Gibbs energy हमसे पूछी गई है। अब गिब्स एनर्जी के लिए हमसे क्या निकालते हैं हम, delta G is equal to minus N F E naught. अब यहाँ पर देखिए ई नोट दे दिया है, दे दिया भैया। इसके अलावा जो एफ है वो यहाँ पर हमें दे दिया है, दे दिया है। अब हमें निकालना है एन, क्या निकालना है, एन की वैल्यू निकालनी है यहाँ पर। अब एन की वैल्यू यहाँ पर कितनी है ये हमें पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर जो एन की वैल्यू है वो 2 है। अब आप कहोगे कैसे है भैया, देखिए यहाँ पे प्लस थ्री इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे 1 है, तो यहाँ पर कितने बच गए, 2 इलेक्ट्रॉन बच गए। तो यहाँ पर एन की वैल्यू जो आ रही है वो कितनी आ रही है, आप खुद ही अंदाज़ा लगा लो ना भैया। 3 plus minus one is equal to two, plus में 3 है माइनस में 1 है तो इज इक्वल टू 2। तो एन की वैल्यू यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तो वो हमारी आ गई 2। अब सिंपल है देखो, बस वैल्यू पुट करनी है, delta G is equal to minus N F E naught. यहाँ पे एन हमने निकाल लिया कितना है 2, एफ की हमें दे दी है, ई नोट हमें दे दिया है, बस ये वैल्यू पुट करनी है two into nine six five zero zero और ई नोट कितना है इंटू 0.24, बस ये हमें वैल्यू पुट करनी है और हमें जो है वो डेल्टा जी मिल जाएगा। तो हमारे सामने देखिए टू थ्री वन सिक्स है, माइनस में फोर सिक्स पॉइंट थ्री टू है, माइनस में two three point one six है और प्लस में four six point three two kilo joule है। बस अब आपको क्या करना है, देखिए वैल्यू पुट करते जाइए। अब delta G is equal to क्या है, minus N F E naught है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना है एन हमारा कितना था टू, एफ हमारा कितना था, ये हमारा नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो था और ये वोल्ट कितना था जीरो पॉइंट टू फोर था, तो ये हमारे निकल कर आएगा माइनस में फोर्टी सिक्स पॉइंट थ्री टू निकल कर आएगा, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लेते हैं। For a cell involving one electron, यहाँ पे वन इलेक्ट्रॉन का मतलब हो गया एन हमें दे दिया है, N is equal to two दे दिया है, ई नोट हमें दे दिया है इतना, the equilibrium constant for the cell reaction हमें देना है और यहाँ पर ये दे दिया है कि two point three three R T by F जो है वो इतना होता है, टेम्परेचर हमें इतना दे दिया है। घबराने वाली बात नहीं है, क्यों? क्योंकि देखिए ई नोट सबसे पहले तो देखिए यहाँ पर इक्विलिब्रियम दिया है, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए इक्विलिब्रियम दिया हुआ है, तो एक्चुअल में होता क्या है, is equal to E naught minus में हमारे पास में होता है two point three zero three R T by N F और फिर होता है हमारे पास में लॉग के सी। ये ये पूरी एक इक्वेशन दी है, ncert में दी हुई है, ncert का पेज नंबर सेवेंटी थ्री। इसके अलावा आप एग्जाम्पल थ्री पॉइंट टू देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा। अब ये जो ई है वो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे जीरो होता है, अगर ये जीरो होता है तो हमारा ई नोट जो है वो हो जाएगा कितना, is equal to two point three three R T by N F और लॉग के सी। अब देखिए ये two point three three N हमारा कितना है, एन देखो वन इलेक्ट्रॉन है तो एन की वैल्यू वन हो गई और ये पूरा वन हो गया, तो ये two point three three F हमारे सामने इतना दे दिया, तो E naught is equal to ये हमारे सामने कितना दे दिया जीरो पॉइंट जीरो फाइव नाइन और हमारे सामने निकालना क्या है लॉग के सी, और ई नोट की वैल्यू हमें दे दी है ये वाली। अब क्लियर हो गया? हाँ जी, तो बस लगा लो log K C is equal to हमारे सामने जो है वो क्या है, इज इक्वल टू में क्या है हमारे सामने पॉइंट फाइव नाइन और डिवाइड किससे कर देंगे जीरो पॉइंट जीरो फाइव नाइन, तो हमारे सामने कितना आ जाएगा log K C is equal to ten, तो के सी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा वन की पावर टेन, तो हमारे सामने वन के पावर टेन कहाँ पे है, वन की पावर टेन हमारे सामने यहाँ पर है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो है वो एटीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन में हमसे क्या बोला गया, in the electrochemical cell reaction, ये हमारे इलेक्ट्रोकेमिकल है, यहाँ पे मोलरिटी अलग अलग दे दी गई है, इस बार क्या दे दिए गए अलग अलग मोलरिटी दे दी गई है। और of the E M of the Daniell cell E one when the concentration Z N S O four is change from one molarity and that is the C S O four to change from zero point the E M of cell E two from the following which one of the relation between E one and E two given R T by F is equal to zero point five nine, ये सब कुछ हमें दे दिया गया है, घुमा फिर आके तो बहुत कुछ दे दिया गया है। अब देखो भैया हमें क्या करना है, यहाँ पर जो है वो वही रिएक्शन लगानी है।
E cell is equal to E naught minus में 0.23 वाला सब कुछ होता है ना, उसमें हमने आर टी बाई एफ जो होता है उसको इतना ले लेना है। तो हमें ये दे दिया 0.059 बाई एन एफ, हम यहाँ पे ले लेते हैं, एन एफ हमारा सेम रहेगा। लोग, अब यहाँ पर जब मोलरिटी दी होती है तो हम क्या लिखते हैं, प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट। क्या लिखेंगे, प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब ये सब कुछ तो सेम रहेगा, बस हमारा ये जो लोग प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट है ना, यहाँ से सब चीज़ें चेंज होगी। देखो दिखाता हूँ मैं आपको, ई वन इन्होंने बोला है, E one the aim of the cell E one when the concentration Z N S O four is one molarity and that is the C S O four change from zero point one. ये तो हमारी ई वन है। अब यहाँ पर देखिए ये क्या हो गया हमारा रिएक्टेंट और ये क्या हो गया हमारा प्रोडक्ट। तो यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट जब पहले ई वन ले रहे हैं तो यहाँ पर हमारा जो मोलिटी है वो आएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन अपॉन में वन। क्लियर हो गया, ओके। और जब हम ले रहे हैं किसको, ई नोट को, ई टू को ले रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए हमारे सामने जो कंसंट्रेशन है वो चेंज कर दी है। The E M F cell change to E two from the following, which of the following relation between E one. Oh sorry sorry sorry, हमारी ये कुछ गलती हुई। देखिए ई वन जो है उसकी मोलिटी तो ये है और ई टू की मोलिटी जो है वो चेंज हो जाती है, जेड एस ओ फोर की जीरो पॉइंट वन से वन हो जाती है और यहाँ पर जो सी एस ओ फोर की है उसकी वन से जीरो पॉइंट वन हो जाती है। बस ये याद रखना है। ओके भैया, तो ई वन में सेम वही चीज़ें हैं, बाकी वापिस वही लगा दो और यहाँ पे इतना बस याद रखो, लोग प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट। तो यहाँ पर प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट लगाना है, तो यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट में हमारे पास में जो मोलिटी है वो तो हमारे पास में ये वाली है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और यहाँ पर रिएक्टेंट की वैल्यू जो है वो वन है। तो यहाँ पर अगर इसको हम करेंगे तो ये हमारे सामने प्लस में निकल कर आएगा, ई नोट प्लस में ज़ीरो पॉइंट फाइव निकल कर आएगा। और जब हम ई टू करेंगे इसकी वैल्यू चेंज कर देंगे तो ई टू में जब हम इसकी वैल्यू चेंज कर देंगे तो लोग जो है वो प्रोडक्ट वन हो जाएगा और रिएक्टेंट है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन हो जाएगा। तो इसको जब हम लोग को सोल्व करेंगे तो वो माइनस में आ जाएगा, तो माइनस में आ जाएगा एक में तो E plus zero point zero five nine आएगा और एक में E naught minus zero point zero five nine आएगा। ये हमारा ई वन है, ये ई टू है, तो एड हो रहा है वो बड़ा हो गया और उसमें से कुछ सब्ट्रैक्ट हो रहा है वो माइनस में वो छोटा हो गया। तो ई वन जो है वो ग्रेटर हो जाएगा ई टू से, तो ई वन ग्रेटर हो जाएगा ई टू से। ये हमारे सामने रिएक्शन जो है वो निकल कर आएगी। ncert का पेज नंबर 73 पे दिया हुआ है, आप करके देख लेना। और मैंने आपको सिंपल सिंपल बताया है, पूरा डिटेल में सोल्व नहीं किया है, पहले से बता रहा हूँ मैं आपको। ओके चलिए नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो 19 है, क्वेश्चन नंबर 19 हमारे सामने है। If the E naught cell of a for a given reaction has a negative value, which of the following gives the correct relationship for the value delta G and K, K equilibrium?
तो भैया वैसे तो ये सारा कुछ जो है वो ncert के पेज नंबर 74 पे दिया हुआ है, जो हमसे पूछा गया है इनके बीच में रिलेशनशिप वो कहाँ पे दिया हुआ है, उनके ncert पेज नंबर 74 के बीच में दिया हुआ है। बट फिर भी देखिए डेल्टा जी और के इक्विलिब्रियम हमें निकालना है, इन दो का वैल्यू जो है वो निकालना है। For a given reaction has a negative value, E naught जो है वो नेगेटिव वैल्यू है, delta is equal to minus में एन एफ ई नोट होता है। अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, हाँ या ना। देखिए delta G is equal to minus N F E naught होता है, और ये ई नोट किस में दिया है, नेगेटिव वैल्यू, तो ये नेगेटिव और ये नेगेटिव ऑलरेडी है, तो ये कितना हो जाएगा, टोटल प्लस हो जाएगा। तो इसका मतलब डेल्टा जी जो है वो क्या निकल कर आएगा, प्लस आएगा। अब अगर ये डेल्टा जी प्लस निकल कर आ रहा है, इसका मतलब ये जीरो से जो वो ग्रेटर हो गया। हाँ जी, अब के इक्विलिब्रियम निकालते हैं, उसके बाद में क्या निकालेंगे, के इक्विलिब्रियम। तो delta G is equal to अगर के, के इक्विलिब्रियम निकालना होता है तो हम लेते हैं minus N R T log K C, क्या लेते हैं, लॉग के सी। अब डेल्टा जी तो जो है वो पॉजिटिव है, अगर हमें डेल्टा जी पॉजिटिव निकालना है तो ये तो माइनस है, तो यहाँ पे लॉग के सी क्या लेना पड़ेगा, नेगेटिव, तभी तो ये नेगेटिव नेगेटिव क्या होगा, प्लस होगा। तो यहाँ पर जो नेगेटिव का मतलब क्या हो गया, ये जीरो से छोटा होना चाहिए। तो ध्यान से देखिए, जो डेल्टा जी है वो पॉजिटिव है, इसका मतलब वो जीरो से बड़ा होना चाहिए, और जो के इक्विलिब्रियम है वो क्या होना चाहिए, स्मॉल होना चाहिए, इसका मतलब जीरो से ऐसा होना चाहिए। तो इस टाइप का हम रिलेशन देख लेते हैं। ये देखिए, ये यहाँ पर ये जो है अगर वन से भी छोटा करें तो यहाँ पर ये जो चीज़ है वो यहाँ पर रिलेशन हमारे सामने बिल्कुल सही बैठ रहा है, क्योंकि वन से बड़ा नहीं हो सकता, वन से बड़ा नहीं हो सकता, वन से छोटा हो सकता है, बट इसको जीरो से बड़ा करना है। तो इस टाइप से हमारा आंसर जो निकल कर आएगा वो आएगा ऑप्शन ए। क्लियर है, प्योर थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और यहाँ पर एक फॉर्मूला उसको थ्योरेटिकल से पूछा गया है और कुछ नहीं है। ओके ओके भाई, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो वो ट्वेंटी है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में बोला गया था pressure of H two required to make the potential of H two electrode zero in pure water. Okay भैया देखो अब तो हमें जो है तो electrode potential zero is pure water, pure water का पीएच कितना होता है, प्योर वाटर का पीएच जो होता है वो सेवन होता है। बट यहाँ पर हमें क्या पूछा गया, देखिए the pressure of H two required, तो एच टू के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टू हाइड्रोजन प्लस दो इलेक्ट्रॉन जब ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा एच टू। क्लियर हो गया, हाँ जी। पर यहाँ पर देखिए हमारे सामने जो है वो H प्लस कंसंट्रेशन जो होगी वो कितनी होनी चाहिए, वो होनी चाहिए टेन की पावर माइनस सेवन। अगर पीएच हम जो है वो सेवन ले रहे हैं तो वो जो H प्लस कंसंट्रेशन है वो कितनी हो जाती है, टेन की पावर सेवन। बट अब हमारे पास में कितने हैं, दो हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये डबल हो जाएगा। तो सेवन का डबल कितना होता है, फोर्टीन, तो टेन की पावर माइनस फोर्टीन एटमॉस्फेयर। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया।
ओके, नेक्स्ट हमारे सामने जो है वो क्वेश्चन नंबर 21 है। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। A hydrogen gas electrode is made by dipping platinum wire in a solution of HCl of pH 10 and by passing hydrogen gas around the platinum wire at 1 atmosphere pressure, the oxidation potential of electrode would be. Oxidation potential of electrode would be पूछा है यहाँ पर हमसे। ओके भाई, यहाँ पे बोला गया कितना आएगा, 0.118 आएगा, 1.18 आएगा, 0.059 आएगा या फिर 0.59 आएगा। पीएच दे दिया गया है कितना, 10। ओके भाई, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें निकालना पड़ेगा पीएच अपॉन में H प्लस कंसंट्रेशन वाला जो आयन होता है वो निकालना पड़ेगा। अब यहाँ पर H प्लस देखिए, the and the passing hydrogen gas around the platinum wire कितना है, 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर है। अब ये देखते हैं कैसे होगा सिंपल। तो सिंपल देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड है, उसको प्लेटिनम वायर के अंदर सॉल्यूशन HCl सॉल्यूशन के अंदर जहाँ पे पीएच 10 दिया गया है उसको हाइड्रोजन गैस के अंदर पास करवाए जाते हैं। ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हमें इलेक्ट्रोड का निकालना है। E is equal to E naught minus R T upon में एन एफ और लॉग हमारे सामने। अब यहाँ पर क्या निकलना पड़ेगा, पी एच अपॉन में H plus concentration, P H upon में H प्लस कंसंट्रेशन। अब पी एच जो है वो कितना है, 10 दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें ये निकालना पड़ेगा H two gives to two H plus plus two electron, ये कितना है, 1 एटमॉस्फेयर पे है। और यहाँ पर जो इसकी H प्लस आयन कंसंट्रेशन है वो कितनी है, 10 की पावर माइनस टेन है। क्यों, क्योंकि पीएच कितना है, 10 दिया हुआ है, इसीलिए। तो अब इसको सोल्व कर लेते हैं। देखिए E जो है वो हमें क्या निकालना है, oxidation potential. E is equal to E naught minus में ये कितना आ रहा था हमारा, 0.059 आ रहा है। एन कितना है हमारा, एन कितना है, एन टू है। क्यों, क्योंकि देखिए एच टू जो था वो two H plus plus two electron इस टाइप से बन रहा था, तो एन कितना आ रहा था, 2 इलेक्ट्रॉन, तो एन आ गया हमारे पास में 2। क्लियर है। लॉग में अब यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 10 की पावर माइनस टेन जो पी एच था, अपॉन में इसकी पावर क्या आ जाएगी, 2 अपॉन में 1। अब इसको सोल्व कर लेंगे। जब इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास में जो ये है, इस लॉग को पूरा सोल्व करेंगे तो ये हमारे पास में जो वैल्यू निकल कर आएगी वो आएगी प्लस में 0.59। कितनी आएगी, प्लस में 0.59। और प्लस में 0.59 वाला ऑप्शन कौन सा है हमारे पास में, ऑप्शन डी है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो वो 22 है। क्वेश्चन नंबर 22 में बोला गया consider the half cell reduction reaction. ये हाफ सेल दिया गया है हमारे सामने एम एन टू प्लस में 2 इलेक्ट्रॉन करके इस टाइप से। The E naught for the cell reaction. अब यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, ध्यान से देखिए, अब यहाँ पर इन दोनों को अगर हम डायरेक्टली ऐड करें तो क्या ये रिएक्शन बन पाती है? देखिए एम एन प्लस टू और एम एन प्लस टू तो हमारे पास में टू एम एन हो गया। इधर हमें एम एन चाहिए तो इधर भी एम एन नोट है, और यहाँ पर जो है वो एम एन प्लस थ्री है तो यहाँ पर भी एम एन प्लस थ्री है। बट एक ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमारे पास में थ्री हो रहे हैं, यहाँ पे थ्री एम एन है और इधर क्या है टू एम एन है। इसका मतलब जो जीरो पॉइंट वन फाइव वाला उसको क्या किया गया है, डबल किया गया है। बट क्या हम ऐसे ही निकाल लेंगे इस चीज़ को, क्या डायरेक्टली ऐसे ही निकाल लेंगे? तो नहीं, हम इसको इस टाइप से नहीं निकाल पाएंगे। अब हमसे पूछा गया क्या, and possibility of the forward reaction are respectively. तो हमें पॉसिबिलिटी भी पूछा गया कि इसकी फॉरवर्ड होने पर इसकी पॉसिबिलिटी क्या है। तो देखिए भैया, सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको डायरेक्टली जो यहाँ पे अगर इन दोनों के एज इट इज़ रखते हैं तो हमें वैल्यू मिल जाएगी, हाँ या ना। अगर हम इन दोनों रिएक्शन को इसी टाइप से रखते हैं, ऐड करते हैं, तो यहाँ पे M N plus two M N two plus इधर मिल जाएगा, एम एन इधर ही है और हमारा एम एन प्लस थ्री इधर है। तो इन दोनों को एज इट इज़ ऐड कर लेते हैं तो हमें वैल्यू मिल जाएगी ई नोट की, एट और नाइन, फाइव और वन सिक्स और ये टू, तो टू पॉइंट सिक्स नाइन आ रहा है, माइनस में या प्लस में? माइनस में। तो ये तो प्लस में टू पॉइंट वन सिक्स है, ये माइनस में टू पॉइंट सिक्स नाइन है। तो सबसे पहले तो हमारा आंसर यहीं से बन जाता है। बट आगे देखते हैं, the possibility of the forward reaction is respectively. अब देखिए यहाँ पर अगर हमें फॉरवर्ड करना है तो डेल्टा जी को क्या करना पड़ेगा, पॉजिटिव करना पड़ेगा और नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। तो डेल्टा जी जो है अगर वो पॉजिटिव होगी तो क्या पॉजिटिव हो जाएगी? देखिए delta G is equal to minus में एन एफ ई नोट होता है। अब ई नोट हमारा माइनस के अंदर है तो माइनस माइनस प्लस, तो डेल्टा जी क्या हो जाएगा हमारा, प्लस हो जाएगा। अगर डेल्टा जी प्लस हो गया तो हमारे जो प्रोसेस है वो नॉन स्पॉन्टेनियस हो गया। क्या हो गया? नॉन स्पॉन्टेनियस हो गया। तो क्या ये रिएक्शन फॉरवर्ड हो जाएगी? नहीं, ये रिएक्शन फॉरवर्ड नहीं होगी। अगर स्पॉन्टेनियस होता तो ये हमारे सामने जो है वो रिएक्शन फॉरवर्ड हो जाती। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो है वो ट्वेंटी थ्री है, the Gibbs energy for decomposition of L two eight five degree as follow. तो हमारे सामने गिब्स एनर्जी दिए गए इन सब चीज़ों का करके, ये रहा हमारे सामने, देखिए ये पूरी रिएक्शन होती है। तो इसका जो गिब्स एनर्जी निकल कर आता है वो आता है nine six zero kilo joule per mole. The potential difference needed for the electrolyte reduction of aluminium oxide, ये सब कुछ हमें करना है। तो सिंपल देखिए, एक है delta G is equal to minus N F E naught. भैया ncert का पेज नंबर सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर वाले वही इक्वेशन चल रही है, कुछ नया आया ही नहीं है। तो ncert का पेज नंबर हर बार मैं कुछ बता भी नहीं सकता, ठीक है, ओके। तो अब देखिए हमारे सामने एफ तो हमें पता ही होता है कितना होता है, नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो होता है। अब हमें यहाँ पर जो निकालना है ना वो एन निकालना है कि इसका एन कितना है।
तो यहाँ पर देखिए एल्यूमिनियम का जो हमें निकालना पड़ेगा, तो एल्यूमिनियम का जो एन निकल कर आएगा ना वो फोर निकल कर आएगा। यहाँ पर जो एल्यूमिनियम का अगर हम देखेंगे तो एन निकल कर आ रहा है वो कितना आ रहा है, फोर आ रहा है। तो यहाँ पर माइनस में फोर एन एफ, तो ये दिया हुआ है। गिब्स फ्री एनर्जी हमें ये दी हुई है, हमें पूछा क्या है, ई नोट पूछा है। तो देखिए E naught is equal to delta G upon में एन एफ, ये बिल्कुल क्लियर है। तो यहाँ पर अब इसको जो है हम वैल्यू पुट करेंगे और डायरेक्टली हमारे सामने क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। एन कितना है, फोर है, ये कितना है नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो है, ये कितना है नाइन सिक्स जीरो और फिर ट्रिपल जीरो क्योंकि किलो जूल है तो वो वाला। अब इसको डायरेक्टली कर लीजिए तो ये हमारे पास में आएगा टू पॉइंट फाइव, अप्रोक्सीमेटली कितना आएगा टू पॉइंट फाइव आएगा। तो टू पॉइंट फाइव यहाँ पे ऑप्शन में है, ऑप्शन सी में है टू पॉइंट फाइव, तो आंसर हमारा इस टाइप से आ जाएगा। कुछ नहीं है, बस वही वैल्यू पुट करनी होती है और फिर वही हमारा आंसर निकल कर आ जाता है। ओके भाई, अब हम नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 में बोला गया था electrode potential for C U plus two plus electron के लिए ये है, सी यू प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन ये है, तो इसमें इसका ये इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल है, इसका electron potential, the value of E two is value. ध्यान से देखो क्या बोला गया इन्होंने, मैं आपको बताता हूँ, समझ में आएगा आपको। ये वाला हमारे पास में सी यू प्लस टू प्लस एक इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो हमारे सामने क्या बनता है, सी यू प्लस बनता है। फिर सी यू प्लस में हम एक और इलेक्ट्रॉन ऐड करते हैं तो हमें मिलता है सी यू. ये तो हमारा हो गया इसका ये वाला और इसका हो गया ये वाला इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल, क्लियर हो गया। ओके, बट हमसे पूछा किसके लिए गया, हमसे पूछा गया है यहाँ पर सी यू प्लस टू और डायरेक्टली हमें दो इलेक्ट्रॉन ऐड करने हैं और हमें क्या निकालना है यहाँ पर, सी यू निकालना है। अब क्या करें कि ये चीज़ मिल जाए, तो ये सी यू प्लस तो एज इट इज़ रख देंगे इधर और दो इलेक्ट्रॉन इसको एज इट इज़ ऐड करेंगे तो इन दोनों को हम ऐड करेंगे। बट यहाँ पर देखिए इन दोनों को ऐड कैसे कर पाएंगे, इन दोनों को ऐड करने के लिए यहाँ पे इनके इलेक्ट्रॉन तो अलग अलग हो गए ना, क्योंकि यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर भी कितना इलेक्ट्रॉन है, वन इलेक्ट्रॉन है। और इसके पास में जो हमारे फाइनल रिएक्शन है इसके पास में कितने रिएक्शन है, दो इलेक्ट्रॉन है। तो क्या हम डायरेक्टली इन ई नोट ई नोट को ऐड कर लेंगे? देखिए भैया दो चीज़ें हैं, या तो इन दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड कर दो। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये वाला जो इलेक्ट्रॉन है वो कितना है, टू है। अगर हम गिब्स फ्री एनर्जी निकालेंगे तो देखो कैसे, डेल्टा जी थ्री जो है उसके अंदर delta G one plus delta G two आ रहा है। अब डेल्टा जी क्या होता है, minus N F E naught होता है। कितना होता है, minus N F E naught, N F E naught. अब इन दोनों जो रिएक्शन है पहली और दूसरी, इनके अंदर केवल एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो एन की वैल्यू वन है, वन है, एफ तो सब में कॉमन है, वो तो यहाँ पे कट हो जाएगा। अब इन दोनों में कॉमन है तो यहाँ पर इन दोनों का जो है वो ऐड कर लेंगे।
ऐड करने के बाद में कितना बनेगा, तो ये हमारे पास में बनेगा point six five, point six five बनेगा। बट इसका जो एन है वो लास्ट जो हमारी फाइनल रिएक्शन है उसका एन कितना है, उसका एन तो टू है। तो इस टू को अगर हमें ये ई निकालना तो ये एन जो है इधर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या आएगा, देखो सिंपल है, अगर पॉइंट सिक्स फाइव जो है उसको डिवाइड करोगे टू से तो वो निकल कर आएगा पॉइंट थ्री टू फाइव। ये चीज़ समझ में आई, तो आंसर आ जाएगा पॉइंट थ्री टू फाइव। अरे भैया देखो समझो इस बात को, हमें ये रिएक्शन बनानी है C U plus two C U. अब इन दोनों को जब हम ऐड करते हैं तो ये रिएक्शन बन जाती है, क्लियर है। बट इन दोनों के इलेक्ट्रॉन तो वन वन है, बट जो हमारे पास फाइनल रिएक्शन है उसमें इलेक्ट्रॉन दो आ गए। अब यहाँ पे इलेक्ट्रो वेरी कर गए, अब इलेक्ट्रो वेरी कर गए तो हमें डेल्टा जी वाला फॉर्मूला लेना पड़ेगा। और डेल्टा जी वाला फॉर्मूला क्या बोलता है भैया, एन एफ ई नोट होता है भैया। अब ई नोट हमसे पूछा है, वैल्यू ऑफ ई नोट पूछी है, बट यहाँ पर एन तो वेरी कर गया ना, और एन अगर ऐसे वेरी कर रहा है ना बार बार तो हमें वो डेल्टा जी वाला कंसेप्ट लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर डेल्टा जी जो थ्री था उसमें वन प्लस टू था। अब यहाँ पर एन जो थे यहाँ पर तो वन वन थे, क्यों? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, तो इसमें तो कोई दिक्कत थी नहीं, और हमने डायरेक्टली इन दोनों को ऐड कर दिया। बट इसके अंदर जो एन की वैल्यू थी तो फाइनल वाली रिएक्शन वहाँ पे एन की जो वैल्यू थी वो कितनी थी, टू इलेक्ट्रॉन थी। यहाँ पे देखो सी यू प्लस टू टू, तो इन दोनों को ऐड करके अगर ये ई निकालना तो ये इसके साथ जो मल्टीप्लाई हो रहा है वो इधर जाके डिवाइड होगा ना, तो टू से होगा। तो ये हमारे पास में पॉइंट सिक्स फाइव जो है उसके साथ डिवाइड कर दिया टू से, तो पॉइंट थ्री टू फाइव आ गया। इस तरह से आंसर आया है, क्लियर हो गया, ओके। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो वो ट्वेंटी फाइव है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में बोला गया for the reduction of silver ion with copper metal the standard cell potential was found to be इतना है। At twenty five the value of standard Gibbs energy, ये हमें सामने दे दिए, एफ हमें दे दिया। इससे आसान और क्या ही होगा भैया, क्या ही होगा। For the reduction of silver ion with copper metal. अब देखो भैया हमें एन की वैल्यू पता कर लो बस, delta G is equal to minus N F E naught. हाँ यार, अब ये हमारा ई नोट दे दिया है पॉइंट फोर सिक्स, हाँ जी। एफ दे दिया है हमारे पास में नाइन सिक्स फाइव जीरो, हाँ जी। कॉपर मेटल सिल्वर आयन में अंदर जो एन की वैल्यू निकल कर आएगी वो कितनी आएगी, कॉपर कितना होता है सी यू प्लस टू ना, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी आएगी टू, तो two multiply by nine six five zero zero multiply by point four six कर लो, मल्टीप्लाई इक्वेशन कर लो, आंसर निकल कर आ जाएगा। ये आएगा eighty eight point seven eight kilo joule, और ये eighty eight point seven eight kilo joule लगभग कितना होता है एट्टी नाइन किलो जूल, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। क्लियर हो गया बिल्कुल आसानी से, ओके। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। अब देखो यहाँ पर फिर कंफ्यूजन मत लेना आप, आप ध्यान से देखना।
गिवन दे दिया है, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन ऐड होकर डायरेक्ट सी यू बना रहा है, इसका ई नोट ये दिया है। सी यू प्लस टू एक इलेक्ट्रॉन ऐड करके सी यू प्लस बना रहा है, ये दिया। इलेक्ट्रॉन फॉर द रिएक्शन इसके लिए पूछा है। सबसे पहले देखो ये रिएक्शन कब आ सकती है, ये रिएक्शन कब आ सकती है, जब हम इसमें से इसको इसको रिवर्स कर दें, हाँ या ना, इसको हम क्या कर दें, रिवर्स कर दें, तो क्या होगा, क्योंकि हमें देखिए इधर जो है वो प्रोडक्ट की तरफ ये तो चाहिए, तो C U plus two plus में यहाँ पर C U plus two plus two electron और फिर इसको एज इट इज़ रहने दे, तो क्या हमारे सामने ये रिएक्शन आ सकती है? बिल्कुल आ सकती है भैया। तो यहाँ पर अगर हमें इसको रिवर्स करके और ये वाली रिएक्शन निकालनी है तो यहाँ पर जो है वो क्या हो गया, एन अलग अलग हो गया, यानी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अलग अलग हो गए। और अगर हमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन अलग अलग हो गए तो यहाँ पर हमें डेल्टा जी वाला जो है वो कंसेप्ट यहाँ पर वापस लाना पड़ेगा भैया। ऐसी बात है, हाँ जी ऐसी बात है। तो इसके लिए हमें जो है अगर ये वाली रिएक्शन चाहिए तो इसमें से क्या करेंगे, जो जी वन है इसको वन मान लेते हैं और इसको कर लेते हैं टू। अगर हम इसमें से इसको घटा दें तो भी हमें ये मिल जाएगा, तो भी हमें ये वाली रिएक्शन मिल जाएगी, या फिर इसको रिवर्स कर ले तो भी हमें ये रिएक्शन मिल जाएगी। तो हमें अगर तीन लेना है तो हम क्या करेंगे, जो फर्स्ट वाली रिएक्शन है जो सी यू प्लस टू वाली है इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो हमें ये मिल जाएगा। बट इसके लिए हमें जो डेल्टा एन जो है, सॉरी जो एन वैल्यू है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, वो सभी में अलग अलग आ रहे हैं, कहीं दो इलेक्ट्रॉन है और कहीं एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो हमें वो डेल्टा जी वाला फॉर्मूला करके और फिर ई नोट इसका निकालना पड़ेगा। तो वापस वही ये देखो जी थ्री के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, G one minus G two करना पड़ेगा। जी थ्री के लिए minus N F E naught है भैया, इधर भी एन एफ ई नोट है, माइनस में एन एफ ई नोट है। जी वन वाला पहले वाला, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है तो इसका मतलब यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन हो गए, इसको zero point three three seven कर लो, कर लिया। हम्म माइनस में अब ये जी टू वाला, इसमें एक इलेक्ट्रॉन है तो एक का एक इलेक्ट्रॉन रहने दो और ये कर लो minus one point five three. इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है, फाइनल वाली में एक इलेक्ट्रॉन है, एफ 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 तो कैंसिल हो गया और ये ई नोट रहना है तो एक इलेक्ट्रॉन है तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको डबल करके इसमें से ये माइनस कर लो, इसको डबल करोगे तो ये आएगा point six seven, point six seven में से माइनस कर लो वन पॉइंट फाइव थ्री, तो ये पॉइंट सिक्स सेवन में से माइनस करेंगे कितना, पॉइंट वन फाइव थ्री, तो ये टू और ये फाइव, तो ये फिफ्टी पॉइंट फाइव टू के आसपास आना चाहिए। पॉइंट फाइव टू ये रहा हमारे सामने आंसर, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। फिर बता रहा हूँ, जहां पर इलेक्ट्रॉन की वैल्यू, एन की वैल्यू अलग अलग आ रही है वहां पर डेल्टा जी यूज करेंगे, और जहां पर एन अलग अलग नहीं हो रहा, फर्स्ट वाले जो क्वेश्चन हो रहा था डायरेक्ट हम कैथोड माइनस एनोड कर रहे थे ना, वहां पर हमें डेल्टा जी वगैरह लेना नहीं था, तो इसीलिए चीज़ कर रहे थे। तो ये चीज़ आप याद रखना कि कहाँ पे डेल्टा जी यूज करना है और कहाँ पे डायरेक्टली राइट माइनस लेफ्ट करना है। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हमारे सामने जो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन।
Standard free energy of formation in kilo joule per mole at 298 kelvin, ये हमारे सामने अलग अलग किलो जूल फॉर्मेशन दी है। किस किस के लिए? एच टू ओ के लिए दी है minus two point three, C O two के लिए दी है माइनस थ्री पॉइंट नाइन फोर और माइनस एट पॉइंट टू दी है पेंटेन के लिए। The value of E net for the pentane oxygen fuel cell 2008 का है, घुमा फिरा के क्वेश्चन दिया गया है, बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के दिया गया है, सिर्फ घुमा फिरा के नहीं दिया गया। अब देखो होता क्या है, जो हमारे पास में पेंटेन ऑक्सीजन फ्यूल सेल होता है वहाँ पे कुछ रिएक्शन होती है और हमसे ई नोट पूछा है, दिया क्या हुआ है? Standard free Gibbs energy. Question निकाला करो, डेल्टा जी दिया हुआ है, ओके, ई नोट हमसे पूछा हुआ है, ओके, तो यहाँ पर क्या चीज़ निकल सकती है, क्या चीज़ हम लगा सकते हैं, यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे, delta G is equal to minus N F E naught. E naught हमसे पूछा है, डेल्टा जी हमें दिया हुआ है, एन दिया हुआ है, एफ हमें पता, एन हमें मतलब यहाँ से निकालेंगे इस चीज़ में से, एन निकालने के लिए इतना सारा दिया हुआ है और एफ तो हमें पता ही होता है nine six five zero zero joule होता है। बट यहाँ पर जो सारा ये इतना सब कुछ किया है ना, ये सिर्फ इस एन के लिए किया है। इस एन को निकालने के लिए हमें इतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न करवाया गया है, आप बता रहा हूँ आपको फिर से। ओके, तो चलिए भैया एन को निकालेंगे, एन को निकाल लिया तो सब कुछ आ जाएगा। बट क्या डेल्टा जी डायरेक्टली दिया हुआ है? डेल्टा जी तो बहुत सारा दिया हुआ है, यहाँ पर ये भी दिया है, ये भी दिया है, ये भी दिया है, तो इसका मतलब डेल्टा जी भी डायरेक्टली नहीं दिया, वो भी पूरा घुमा फिरा के फिर निकालना पड़ेगा। चलिए सबसे पहले इन्होंने बोला है कि पेंटेन में यहाँ पर पेंटेन ऑक्सीजन फ्यूल सेल होता है। अब पेंटेन ऑक्सीजन फ्यूल सेल क्या होता है, देखिए सिंपल समझिए। पेंटेन क्या होता है आपका सी फाइव एच ट्वेल्व और इसके साथ में ऑक्सीजन मिलती है, और वो फ्यूल सेल में क्या बनेगा आपको पता है, जब ये कार्बन है, ये हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोकार्बन जब ऑक्सीजन के साथ में फ्यूल करते हैं तो दो चीज़ें बनती है, एक तो हमारा C O two plus H two O. अब ऑक्सीजन के लिए डेल्टा जी जो होता है वो जीरो होता है, उसको कोई हम लेते नहीं है, तो इसीलिए बाकियों का इन्होंने डेल्टा जी दे दिया है। देखो किसका दे दिया, एच टू ओ का दे दिया, एच टू ओ बनता है इसलिए एच टू ओ का डेल्टा जी इन्होंने दे दिया, सी ओ टू दे दिया, हाँ जी सी ओ टू दे दिया है, और यहाँ पे पेंटेन का दे दिया क्योंकि ऑक्सीजन का हम जो है वो नेगलेक्ट होता है, कुछ नहीं मानते हैं। ओके हाँ जी, तो ये इस टाइप से हो गई रिएक्शन हमारी, मतलब इन दोनों को मिलाकर C O two plus H two O बन रहा है। बट यहाँ पर देखिए क्या कितना बनेगा, इस सबको हम करेंगे तो हमें इन सब के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको जो है यहाँ पे फाइव लिखना पड़ेगा क्योंकि कार्बन कितने हैं, फाइव हो गए, तो यहाँ पर फाइव हो गया। फिर इसको जब हम पूरा जो है करेंगे, बैलेंस करेंगे तो अभी ये सिक्स आएगा और यहाँ पर आ जाएगा एट। ये हो गई हमारी बैलेंस रिएक्शन। ये क्या हो गई, बैलेंस रिएक्शन हो गई। अब यहाँ पर हमें डेल्टा जी जब निकालना है ना, तो वो होगा प्रोडक्ट।
माइनस रिएक्टेंट। अब प्रोडक्ट क्या बन रहे हैं, सी ओ टू, और क्या बन रहा है, H two O. But C O two कितने हैं, फाइव, एच टू ओ कितने हैं, सिक्स। ये चीज़ क्लियर आ गई। अब जो सी ओ टू की दिया हुआ है ना, जो डेल्टा जी, सी ओ टू कितना है, माइनस थ्री पॉइंट नाइन, इसको मल्टीप्लाई करिए फाइव से, ओके। और ये जो एच टू ओ दिया हुआ है ना हमारे सामने, ये वाला टू पॉइंट थ्री, इसको मल्टीप्लाई करिए किससे, फाइव सिक्स से, इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करिए, तो इसका डेल्टा जी कुछ निकल कर आएगा। देखो मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूँ, सारा कर लेना कैलकुलेशन, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, ओके। माइनस रिएक्टेंट, रिएक्टेंट भी केवल हमारे पास में पेंटेन वाला है। अब पेंटेन वाला है तो ये हमारे सामने कौन सा हो गया, ये हो गया माइनस एट पॉइंट टू। इस सबको जब कैलकुलेशन कर लोगे तो हमारे सामने जो है वो डेल्टा जी निकल कर आएगा, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट और इनका अलग अलग रिएक्शन वाला, minus three three eight seven kilo joule. कितनी आएगी, minus three three eight seven kilo joule निकल कर आएगी delta G, final delta G. तो हमने फाइनल डेल्टा जी निकाल चुके हैं। एफ हमें पता है कि नाइन सिक्स फाइव जीरो जीरो होता है। ई नोट तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है। अब एक वैल्यू रह गई एन। अब देखिए एन के लिए कितना होता है, एन निकल कर आएगा थर्टी टू। क्यों? क्योंकि देखिए C five H twelve plus में टेन एच टू ओ मिलती है पहले, और फिर वो बनाती है five C O two plus thirty two hydrogen और प्लस थर्टी टू इलेक्ट्रॉन, और फिर एट ऑक्सीजन जो होती है वो thirty two hydrogen plus thirty two electron के साथ में मिलकर सिक्सटीन एच टू ओ बनाती है। फाइनल रिएक्शन देख लो, इधर ही आएगा सी फाइव एच ट्वेल्व, ये इधर आ जाएगा एट एच टू ओ, इधर टेन है और इधर सिक्सटीन है तो इधर बच गया सिक्स एच टू ओ और ये फाइव कार्बन इधर बच गया। तो एन की वैल्यू जो आएगी वो थर्टी टू आएगी भैया। बस अब इस सारी वैल्यू को पुट कर लीजिए, क्या कि जो हमारी delta G is equal to minus N F E naught जो निकल कर आए, ई नोट के लिए यहाँ पर क्या लेना पड़ेगा, माइनस एन एफ निकलना पड़ेगा। ये भी क्या है, माइनस के अंदर है क्योंकि हमारी वैल्यू जो है वो माइनस के अंदर कितनी है, थ्री थ्री एट सेवन है। एन कितना है, थर्टी टू है, ये कितना है, nine six five zero zero है। ये सब कर लीजिए, ई नोट आ जाएगा, ई नोट आएगा वन पॉइंट जीरो नाइन सिक्स, कितना आएगा वन पॉइंट जीरो नाइन सिक्स, कितना है वन पॉइंट जीरो नाइन सिक्स, ये निकल कर आएगा भैया। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। इतना सारा घुमा फिरा के लॉन्ग न्यूमेरिकल दे के और ये पूछा गया। ओके, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर जो वो ट्वेंटी एट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में क्या बोला गया, the equilibrium constant for the cell reaction. कुछ पूछना इसमें भी, ई नोट दे दिया गया है और टेम्परेचर दे दिया गया है और ये हमारे सामने रिएक्शन दे दी गई है। तो देखो भैया, ई नोट हमारे पास में सबसे पहले इक्विलिब्रियम दिया गया, तो E is equal to E naught minus वो R T by N F log K C ऐसे करके होता था, और के सी पूछा गया हमसे, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया, the equilibrium constant for the reaction. तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट मतलब सेल रिएक्शन इक्विलिब्रियम पे ई जीरो हो गया, ई नोट हमसे या जो है वो दे दिया गया। ओके, अब E naught is equal to वो सारा वाला याद रख लीजिए, zero point zero five nine one upon में एन, एन कितना है यहाँ पर, ये इंपॉर्टेंट है, एन कितना है बताइए, तो एन यहाँ पर जो है वो टू है और लॉग के सी, हाँ या ना। तो अब इस सब चीज़ को यहाँ पर जो है वो वैल्यू पुट कर लीजिए। तो यहाँ पर जब इस सारी चीज़ों की वैल्यू पुट करोगे आप, एन हमारे सामने टू है और लॉग के सी ई नोट हमारे सामने दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है ये ई नोट हमारे पास में दिया है zero point four six volt. तो यहाँ पर लॉग के सी वैल्यू पुट कर लीजिए, तो लॉग के सी जो है वो निकल कर आएगा फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेवन। ये लॉग के सी है फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेवन, तो लॉग के सी फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेवन है, तो के सी के लिए इसका एंटीलॉग कर लीजिए, तो ये हमारा चला जाएगा पॉइंट फाइव सेवन जो हो जाएगा वो लगभग थ्री पॉइंट सेवन, और ये जो ऊपर वाला फिफ्टीन है वो चांस पे चला जाएगा टेन की पावर फिफ्टीन में। तो यहाँ पर टेन की power fifteen into three point seven, ten की पावर फिफ्टीन वाला तो एक ही है और थ्री पॉइंट सेवन जो होता है वो अप्रोक्सीमेटली इन्होंने फोर लिया है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो नाइन देख लेते हैं, question number twenty nine sorry. The standard E M F of a galvanic cell involving the cell reaction N two दे दिया गया, फाउंड टू बी ये दे दिया गया है, the equilibrium constant for the cell reaction ये सब कुछ दे दिया। E naught is equal to zero point zero five nine one होगा अपॉन में एन और लॉग के सी। ई नोट हमारे सामने दे दिया है जीरो पॉइंट फाइव नाइन, एन हमारे सामने दे दिया कितना टू, और लॉग के सी हमें जो वो निकालना है। इससे भी कुछ आसान हो सकता है क्या? इससे तो आसान तो क्या ही होगा। देखो लॉग के सी अगर हमें निकालना है तो यहाँ पर क्या करेंगे, एन जो था वो ई नोट के साथ में मल्टीप्लाई हो जाएगा zero point zero two nine five और ये रह जाएगा हमारे zero point zero five nine one. तो यहाँ पर हमारे सामने ये अप्रोक्सीमेटली कितना निकल कर आएगा, लॉग के सी जो है वो निकल कर आएगा टेन, और तो लॉग के सी टेन निकल कर आया तो के सी कितना हो जाएगा वन की पावर टेन। क्लियर है? तो वन इंटू टेन की पावर टेन, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया? ओके, नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर जो वो देख लेते हैं थर्टी। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टी में आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी हमारे सामने दिया गया on the basis of the information available for the reaction, ये हमारे सामने ये रिएक्शन दी हुई है four A L three plus O two और टू ए एल यहाँ पे एल्यूमिनियम, डेल्टा जी दिया इतना हमारे सामने, the minimum E F required to carry out the electrolysis A L two O three के लिए एफ हमारे सामने दे दिया गया। सबसे पहले अगर डेल्टा जी दिया गया है हमारे सामने तो यहाँ पर हमसे पूछा गया मिनिमम ई एफ, तो कम से कम ई एफ वैल्यू तो उतनी होनी चाहिए। तो देखिए delta G is equal to minus N F E naught आएगा। अब हमारे सामने एफ दे दिया है, दे दिया है, डेल्टा जी दे दिया है, दे दिया है, हमें ई नोट निकालना है, निकालना है, अब हमें एन निकालना है इससे पहले इस वैल्यू से। तो देखिए यहाँ पर हमारे सामने जो ये रिएक्शन है, यहाँ पर एक एल्यूमिनियम के अंदर जो होते हैं वो कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, थ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, और यहाँ पर एल्यूमिनियम जो है वो कितने हैं हमारे सामने फोर बाय थ्री है, तो four by three into three, तो ये हो गया हमारे सामने फोर, तो एन की वैल्यू हमारे सामने आ गई फोर।
आ गई, आ गई। तो अब देखिए delta G is equal to minus N F E naught, E naught इधर निकालना है तो वो एन एफ इधर चला जाएगा। डेल्टा जी की वैल्यू इसको इस यहाँ पे पुट कर लीजिए, एन की वैल्यू फोर और ये नाइन सिक्स फाइव जीरो को फोर यहाँ पे पुट कर लीजिए। सारा कुछ कर लीजिए कैलकुलेशन वगैरह, और जब कैलकुलेशन इस सबको कर लोगे तो हमारे सामने जो है वो आएगा टू पॉइंट वन फोर। कितना आ रहा है? टू पॉइंट वन फोर आएगा। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन है, ओहो पहला ही ऑप्शन है two point one four, four point two, six point two, eight point two, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ओके भाई, नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, घुमा फिरा के बहुत लॉन्ग क्वेश्चन वापिस से। For the disproportion of the copper, ये हमारे सामने कॉपर है, ए नोट दिया हुआ है, E naught is given, E naught for C U two is इतना और सी यू पर इतना। कितनी बार आएगा ये क्वेश्चन, किस टाइप से पूछेंगे इस क्वेश्चन को? देखो भैया बहुत आसान है, सिंपल सिंपल सा आसान है, देखो कैसे आएगा। सबसे पहले हम करते हैं सी, हमें क्या देखो, देखो रुको, ये वाला हमें बनाना है और इसका और इसका दिया हुआ है, हाँ या ना, हाँ जी। सबसे पहले सी यू प्लस टू और इसमें जब हम दो इलेक्ट्रॉन ऐड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा सी यू, पहली रिएक्शन होगी। दूसरा सी यू प्लस टू और इसके अंदर के हम एक इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे तो हमारे सामने सी यू प्लस मिलेगा। बिल्कुल सही है या नहीं है? अभी तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें से जो है वो पूछा क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देखिए सी यू प्लस टू से जब सी यू जा रहे हैं तो इतना वोल्टेज आ रहा है, और यहाँ पर इसमें कितना आ रहा है हमारे सामने, इसमें आ रहा है हमारे सामने जीरो पॉइंट थ्री फोर, और सी यू प्लस टू केवल सी यू निकाल रहे हैं तो इसमें कितना आ रहा है हमारे पास में वन पॉइंट फाइव जीरो। ये चीज़ क्लियर हो गई, ओके। लेकिन फाइनल रिएक्शन क्या है, इन्होंने फाइनल रिएक्शन दी है कि यहाँ पर सी यू प्लस क्या है, सी यू प्लस से बन क्या रहा है, सी यू प्लस टू बन रहा है। तो हम क्या करते हैं, इन सबको रिवर्स कर लेते हैं, इन सबको क्या कर लेंगे, रिवर्स कर लेंगे। ओके, क्यों? क्योंकि जो हमारी मेन जो रिएक्शन है, ये वाले जो इधर जो है वो रिएक्टेंट वाले जो है वो फाइनल रिएक्शन में प्रोडक्ट की तरफ होनी चाहिए। सी यू प्लस टू क्या होनी चाहिए, प्रोडक्ट की तरफ होनी चाहिए, ये चीज़ पूछा गया। ओके, तो देखो भैया ये कैसे हो सकता है, ध्यान से देखना। सी यू प्लस में एक इलेक्ट्रॉन ऐड करता हूँ तो बनता है सी यू, सी यू प्लस में फिर वहाँ पर सी यू प्लस टू में जब एक इलेक्ट्रॉन माइनस कर देता हूँ तो यहाँ पर बनता है सी यू प्लस टू। अब हमें यहाँ पर इन दोनों को जब ऐड करता हूँ तो ये आता है two C U plus, C U plus two और प्लस सी यू, ये इधर आ गई, ये इधर आ गया, ये two C U C U two C U plus हो गया और ये इलेक्ट्रॉन इधर से कैंसिल हो गया। अब देखो ध्यान से, यही तो पूछा है, two C U plus, C U plus two और सी यू. अब यहाँ पर ये वाली रिएक्शन हमें कहाँ मिलेगी, C U plus C U, C U plus C U, क्या यहाँ पर ये है? नहीं है। क्या यहाँ पर भी है? नहीं है। तो अब हमें एक और रिएक्शन निकालनी पड़ेगी, वो ये वाली है, जबकि ये वाली तो हमें दी हुई है सी यू प्लस से सी यू प्लस टू वाली में क्लियर है? ये वाली तो हमें दी हुई है, कौन सी, ये वाली रही। सी यू प्लस टू से जब इसको जाते हैं तो इसमें माइनस कर लीजिए, इसको रिवर्स कर लीजिए तो ये रिएक्शन मिल जाएगी। अगर ये रिएक्शन हमें बनानी है तो ये रिएक्शन यहाँ पे होनी चाहिए, ये नहीं दी हुई है, और ये रिएक्शन हमारे सामने जो है दी हुई है, बट ये रिवर्स में दी हुई है। तो देखिए क्या करना पड़ेगा। अब भी नहीं समझ में आया तो दोबारा समझो। देखो अब नहीं समझ आया दोबारा समझ लो। सी यू प्लस टू है, पहले वो सी यू प्लस में बनेगा, फिर वो सी यू में बनेगा। ये चीज़ क्लियर हो गई? हाँ जी। अब सी यू प्लस टू से सी यू डायरेक्ट जब हम बनाते हैं तो हमारे सामने ये वाला दिया हुआ है, यहाँ पे जो वोल्टेज आता है वो zero point three four voltage आ रहा है। ये चीज़ क्लियर हो गई या अभी नहीं हुई? हो गई। सी यू प्लस से सी यू प्लस में जा रहे हैं तो हमारे सामने जो वोल्टेज आ रही है वो जीरो पॉइंट वन फाइव आ रही है। अब सी यू प्लस से सी यू का हमें नहीं पता कि कितनी वोल्टेज है, क्या कुछ है। क्लियर हो गया? ओके। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये वाली जो रिएक्शन हमें निकालना है तो वहाँ पे अभी अभी हमने बताया था कि वहाँ पर हमें एक रिएक्शन चाहिए सी यू प्लस से सी यू बनाने वाली, जहाँ पे केवल एक इलेक्ट्रॉन का रोल आए और वो एक इलेक्ट्रॉन का यहाँ पे रोल आ सकता है। तो अगर हमें इसका वोल्टेज पता चल जाए तो हम यहाँ पर इसमें और इसको डायरेक्ट क्या कर पाएंगे, ऐड कर लेंगे। और इसका निकालने के लिए हमें वापस डेल्टा जी वाला लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? डेल्टा जी वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा भैया। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसको निकालने के लिए हमें कैसे निकालना पड़ेगा वो देखिए। Delta G C U plus two से सी यू जा रहा है, delta G C U plus two से सी यू प्लस जा रहा है, और delta G C U plus से सी यू जा रहा है। ये तीन हो गए हमारे सामने। फिर यहाँ पे एन एफ ई नोट कर देंगे, यहाँ पर भी एन एफ ई नोट कर देंगे, plus N F E naught कर देंगे। एफ सब में कॉमन है, एफ यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर कितने हैं, एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर कितने हैं, एक इलेक्ट्रॉन है। अब यहाँ पर ई नोट ये वाला हमें निकालना है क्योंकि यहाँ पे केवल एक इलेक्ट्रॉन वाला जा रहा है, उसको निकालना है। तो इस सबको हम माइनस करके जब निकालेंगे तो हमारे सामने जीरो पॉइंट फाइव थ्री निकल कर आएगा। क्लियर है? ये ई यू जो है वो केवल सी यू प्लस से सी यू में जा रहे हैं, वो वाला हमने जो वोल्टेज निकाला था वो हमारा जीरो पॉइंट फाइव थ्री निकल कर आएगा। कितना निकल कर आएगा? जीरो पॉइंट फाइव थ्री से निकल कर आएगा। अब भी नहीं समझ में आया तो सिंपल सिंपल फिर समझा देता हूँ। देखो C U plus two, C U plus C U आ गया। इससे जब डायरेक्ट जा रहे हैं, दो इलेक्ट्रॉन रख रहे हैं और ये लग रहा है, तो ये हो गया हमारे पास में कितना, जीरो पॉइंट थ्री फोर। सिंपल है भैया, दो इलेक्ट्रॉन लग रहे हैं, एन एफ ई नोट वाला इंटू एन कितनी वैल्यू होगी, दो, तो ये हो गया सिक्सटी एट। इसमें केवल एक इलेक्ट्रॉन जा रहा है यहाँ से यहाँ तक, और ये कितना हो गया हमारे पास में पॉइंट वन फाइव।
इसको इसमें से माइनस कर लेंगे तो ये हमें मिल जाएगा। हाँ जी, तो पॉइंट सिक्स एट में से माइनस कर लीजिए जीरो पॉइंट वन फाइव, तो ये कितना आ गया five three, fifty three, point five three, तो ये निकल कर आएगा पॉइंट फाइव थ्री। देख लो, क्योंकि यहाँ पे एन एफ जो है एन वन है, यहाँ पे भी एन वन है, और यहाँ पर कितना होगा सिक्सटी एट होना चाहिए। इन दोनों को ऐड करते हैं तो सिक्सटी एट होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो है वो दो है। अब क्लियर हो गया या नहीं हो गया? हो गया। तो अब देखो हमें क्या करना है, एक तो सी यू प्लस जो है उसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड करके सी यू बना लें, और फिर उसके बाद में एक सी यू प्लस और ले लें और उसके अंदर जो है वो सी यू प्लस टू कर लें उसको, उसमें एक इलेक्ट्रॉन ऐड करके, तो हमारे सामने जो फाइनल रिएक्शन बनती है वो T U C U plus दो सी यू प्लस हो गया, और एक हमारे सामने रिएक्टेंट की साइड में सी यू प्लस टू और प्लस सी यू, जो कि यही वाली है भैया, ये वाली रिएक्शन इन दोनों से बन रही है। ये वाला तो हम इसको रिवर्स कर रहे हैं तो बन रहा है, इसका वोल्टेज कितना है माइनस फाइव थ्री, तो माइनस पॉइंट वन फाइव, और ये हमने निकाला है अलग से, और वो कितना आया था हमारा वोल्टेज जीरो पॉइंट फाइव थ्री। अब ऐड कर लो, एक हमारा पास में पॉइंट फाइव थ्री है और एक माइनस में कितना है पॉइंट वन फाइव। अब इसमें से वापस सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करने पड़ेगा तो ये पॉइंट थर्टी एट ही वापस घूम फिर के आ जाएगा भैया, तो ये आ जाएगा माइनस थर्टी एट, कितना आएगा, सॉरी माइनस नहीं प्लस का थर्टी एट है, तो ये आ जाएगा प्लस थर्टी एट, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। बहुत लॉन्ग सा रिएक्शन है, बट टू थाउजेंड में पूछा गया था, बहुत पुराना क्वेश्चन है, बट ये बहुत कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन है। क्लियर है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट हमारे सामने क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं, E naught for the cell reaction, यहाँ पर ये ये सब कुछ दिया हुआ है, one point one voltage, the equilibrium constant for the cell reaction, ये सब कुछ के लिए पूछा गया। बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस दे के और लंबा चौड़ा क्वेश्चन पूछा गया। देखो यहाँ पे सिंपल एन की वैल्यू निकाल लो भैया, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दे दिया गया, इसका मतलब ई जीरो हो गया। अब E naught is equal to zero point zero five nine upon में एन, और यहाँ पे क्या पूछा गया लॉग के सी, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पूछा के सी। ई नोट हमारे सामने दिया हुआ है वन पॉइंट वन जीरो, तो ये हो गया one point one zero, zero point zero five nine upon में एन की वैल्यू क्या आ रही है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ गया, क्लियर है। और लॉग के सी, इसको इससे डिवाइड कर लो, okay, point zero two nine five कुछ ऐसा आएगा, और फिर इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई कर लो, क्लियर है। तो यहाँ हमारा जो लॉग के सी की वैल्यू निकल कर आएगी वो आएगी हमारे पास में थर्टी सेवन पॉइंट टू एट, तो के सी कितना हो जाएगा टेन की पावर थर्टी सेवन, तो टेन की पावर थर्टी सेवन वाला आंसर हमारे पास में ऑप्शन डी, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। क्लियर हो गया।